हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लेके आए हैं पौड़ी जनपद के 40 महत्वपूर्ण प्रश्न। अभी तक हमने कई ज़िले कर चुके हैं, हम पाँच ज़िले, ये छठा ज़िला है आज का। तो कल फिर गढ़वाल मंडल के ज़िले सात हो जाएँगे पूरे, फिर कुमाऊं के स्टार्ट होंगे। ठीक है तो आज शुरू करते हैं हम पौड़ी जनपद से। सबसे पहले पौड़ी का गठन कब किया गया था? तो यह है 1840 में 1840 नेक्स्ट है, पौड़ी ज़िले की सीमा किस जनपद से नहीं लगती? बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जिन्हें आपको ऑप्शन देख के ही करना है। तो किस ज़िले से पौड़ी की सीमा के साथ नहीं है? तो ऑप्शन दिया है तो देहरादून है, उत्तरकाशी है, टिहरी है और रुद्रप्रयाग है। तो इसका हो जाएगा उत्तरकाशी के साथ पौड़ी की सीमा नहीं है, देहरादून से भी है, टिहरी से भी है, रुद्रप्रयाग से भी है। नेक्स्ट है, मयूरध्वज ऐतिहासिक स्थल का उत्खनन मीर मलखान द्वारा कब किया गया? ये किया गया था 1887 में, अठारह सौ सतासी को। अगला है, पौड़ी को कब हिल स्टेशन घोषित किया गया या दर्जा दिया गया? तो ये दिया गया था उन्नीस सौ बयानवे, नाइनटीन नाइन्टी टू। तो जितने भी प्रश्न आपके आंकड़े वाले आ रहे हैं, ईयर के उनके आंसर हैं, उसको आप अपनी अलग नोटबुक में लिख सकते हो, जिससे कि आपको एग्जाम के समय एकदम से याद आ जाए और रिवीजन करने में भी इससे आसानी होगी। ठीक है, तो फैक्ट से जुड़े हुए क्वेश्चन जहाँ पे आंसर में आ रहा है, ईयर कोई आंकड़े के रूप में कुछ आ रहा है, डाटा है वहाँ पे, तो वो आपको अलग से लिख सकते हो। नेक्स्ट है, किस स्थान पर उत्खनन के बाद बुद्ध की बोधिसत्व मूर्ति प्राप्त हुई है? तो ये मिली थी मोरध्वज से। फिर पौड़ी को देवप्रयाग पुल से कब जोड़ा गया? ये जोड़ा गया 24 दिसंबर 2001। डॉक्टर संपूर्णानंद ने कब कण्वाश्रम के महत्व को पुनः स्थापित किया? तो यह 1955 में। ठीक है, तो कण्वाश्रम जो है वो राजा भरत की एक जन्मस्थली भी है। दुष्यंत शकुंतला का प्रेम प्रसंग भी यहीं पर हुआ था। प्राचीन समय से ये स्थान जो है विख्यात है, लेकिन बीच में इसका महत्व कम हो गया था, है ना। तो डॉक्टर संपूर्णानंद ने इसको पुनः स्थापित किया। नेक्स्ट है, 19वीं शताब्दी में दुगड्डा को किसने अपने खेत में बसाया था? तो सबसे पहले जो है पंडित धनीराम मिश्र जो वहाँ के एक व्यक्ति थे, उन्होंने दुगड्डा जो स्थान बसाया था। नेक्स्ट है, 1930 और 1945 में दुगड्डा कौन आए थे? तो ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो इसका जो आंसर सही हो जाएगा वो होगा 1936 और 1945। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट, किस देवस्थल को तालेश्वर दान पत्रों में वीरणेश्वर स्वामी कहा गया? अभी पिछले संडे को एक पेपर हुआ था पर्यावरण पर्यवेक्षक, वहाँ पर भी मिलान करने के लिए प्रश्न आया था कि तालेश्वर का संबंध किससे है? तो ये अल्मोड़ा जनपद से है। और यहाँ पर लेकिन प्रश्न है कि तालेश्वर दान पत्र में वीरणेश्वर स्वामी किसे कहा गया? तो ये बिनसर महादेव मंदिर को ही कहा गया है।
नेक्स्ट है कण्व आश्रम में, तो जो इस ये जितने भी चालीस प्रश्न हैं इन सब का आंसर जो है वो पौड़ी जनपद के अंदर ही है। कण्व आश्रम में कालिदास ने अपनी किस पुस्तक की रचना की? तो सबसे जो उनका अमर ग्रंथ कहा जाता है या सबसे विख्यात ग्रंथ है वो है अभिज्ञान शाकुंतलम। तो कालिदास ने अपने समस्त ग्रंथ जो है वो संस्कृत में लिखे और ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समकालीन थे, उनके दरबारी थे। अगला है मणिकूट तथा हेमकूट पर्वतों के मध्य में कौन सा स्थान है? यह है कण्वाश्रम। नेक्स्ट है किसने कण्वाश्रम को रचना में किसलय प्रदेश कहा गया है? कण्वाश्रम को किसलय प्रदेश की संज्ञा कालिदास के द्वारा ही दी गई थी। अगला प्रश्न आ गया, श्रीयंत्र टापू कांड कब हुआ? ठीक है, तो इसके ए बी सी डी सब में टिक लगा दिया, लेकिन सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी वाला सही हो जाएगा, दस नवंबर उन्नीस सौ पचानवे। ठीक है, दस नवंबर नाइनटीन नाइन्टी फाइव श्रीयंत्र टापू कांड हुआ था। नेक्स्ट है थापली गांव में कब मृद भांड पाए गए? तो मृद भांड बोलते हैं जो मिट्टी के बर्तन, है ना, कहीं पे एक हज़ार साल पुराने, कहीं पे दो हज़ार साल, कहीं पे इससे भी प्राचीन मिल सकते हैं। तो 1979 में खोजे गए थे थापली गांव में। फिर कमलेश्वर मंदिर जिसका निर्माण आदि गुरु शंकराचार्य द्वारा किया गया, का जीर्णोद्धार किसने किया? तो उद्योगपति बिरला के द्वारा कमलेश्वर मंदिर का जीर्णोद्धार किया गया। ठीक है, जो कमलेश्वर मंदिर है देखो वो है श्रीनगर में, और यहाँ पर जो निसंतान दंपति है जिनको संतान नहीं होती है वो भी यहाँ पर अपनी संतान की कामना के लिए जाते हैं। वहाँ पे एक प्रथा है खड़ दिया की प्रथा, कहा जाता है कि रात भर दिया हाथ में लेके जो युगल होता है, दंपति होता है, पति पत्नी, उन्हें रहना पड़ता है, फिर उनको जो भी होगा आशीर्वाद वहाँ से प्राप्त होगा। तो ऐसा माना जाता है कि श्री राम ने यहाँ पे तपस्या की थी एक हज़ार कमल के पुष्पों के साथ, और भगवान ने जब उनकी परीक्षा ली है ना, महादेव ने, तो ये बोला कि एक पुष्प जो है कम है। तो कहा जाता है कि श्री राम ने अपने नयन ही वहाँ पे दे दिया था उनको, क्योंकि उन्हें कमल नयन बोला जाता है, उनके नयन भी कमल के समान ही है, है ना। तो वो परीक्षा ले रहे थे, तो तब से ये वहाँ पे वरदान दिया गया कि जो भी यहाँ पे संतान की कामना के लिए आएगा उसकी इच्छा पूरी होगी। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, सिलगाड़ लंगूरगाड़ का संगम कहाँ है? दोनों मिलती है दुगड्डा में। अगला है पौड़ी नगर पालिका कब बनी थी? ये बनी थी उन्नीस सौ सत्तावन, नाइनटीन फिफ्टी सेवन। पौड़ी गढ़वाल मंडल का मुख्यालय बना है नाइनटीन सिक्सटी नाइन। श्रीनगर की स्थापना कनिंघम के अनुसार, देखिए तो तेरह सौ अट्ठानवे दे रखा है इसमें, तो कनिंघम ने ऐसा माना है, जबकि ये वाला एक तरीके से ज़्यादा आता नहीं एग्जाम में, है ना। जो अजय पाल ने स्थापना की है श्रीनगर की, वही आपको याद रखना बस। नेक्स्ट वीर चंद्र सिंह गढ़वाली राजकीय मेडिकल कॉलेज कब बना? तो ये बना था सात जुलाई 2008। नयार नदी को पुराणों में क्या कहा गया है?
नयार नदी को नाबालिका कहा गया। लक्ष्मण मंदिर देवलगढ़ का निर्माण कब हुआ था? यह हुआ है 1879। कालो का डांडा का वर्तमान नाम कब पड़ा था? वर्तमान नाम लैंसडाउन, तो यह 21 सितंबर 1890। अब पुनः जो है लैंसडाउन का नाम कालो का डांडा किया जा रहा है वर्तमान में, लेकिन जो कालो का डांडा से लैंसडाउन किया था तो वो था 21 सितंबर 1890। श्रीनगर जो वर्तमान नगर है उसका मास्टर प्लान किसने बनाया था? ये थे ई के पौ। केशव राय मठ किस शैली में बना है? तो यह कत्यूरी शैली का निर्मित है। सत्ताईसवां प्रश्न आ गया, चीला प्रोजेक्ट गंगा नदी पर है, पौड़ी में उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में बनाया गया। इसके कितने मेगावाट की यह परियोजना है? यह 133 मेगावाट। जितने भी जल विद्युत परियोजना है या डैम है उसके बारे में मैंने बताया था कि सबसे ज़्यादा पूछा जाता है नदी, ठीक है। कभी-कभी ये परियोजना पूछ लेंगे कि भाई किस ज़िले में, या फिर पूछ लेंगे तो क्षमता सबसे लास्ट में। फिर पौड़ी किस पहाड़ी की ढलान पर है? यह कंडोलिया पहाड़ी। उनतीसवां प्रश्न आज का, प्राचीन नाथ सिद्ध की गुफा कहाँ है? तो यह देवलगढ़ में। गढ़वाली पलटन लैंसडाउन कब आई थी? 4 नवंबर अठारह सौ सतासी में, 1887, गढ़वाली पलटन। 1930 में अमन सभा कहाँ बनी थी? अमन सभा का आयोजन तो ये हुआ था लैंसडाउन में हुआ था। गढ़वाल दिवस मनाने का सुझाव किसने दिया? मोतीलाल नेहरू ने। पौड़ी घटना 7-8 अगस्त 1994। ऊटी बैंक लूट की जो घटना हुई थी ये कब हुई और किसके नेतृत्व में? ये हुई थी बच्चूलाल भट्ट के नेतृत्व में 28 अप्रैल 1933। अगला है उत्तर भारत का और उत्तराखंड का तो है ही एकमात्र राहु का मंदिर कहाँ है? ये पैठानी पौड़ी में। पौड़ी जेल कब बनी थी? 1821 में, जिसे गढ़वाल का काला पानी भी कहा जाता है। नेक्स्ट, श्रीनगर जल विद्युत परियोजना की प्रथम टरबाइन को कब चलाया गया था? और 2008 में शुरू हुई थी श्रीनगर जल विद्युत परियोजना की पहली टरबाइन। नेक्स्ट है मौलाराम संग्रहालय। तो मौलाराम जो है इनका संग्रहालय है श्रीनगर में, ठीक है, मौलाराम म्यूजियम। मौलाराम जो है वैसे चित्रकार थे, लेकिन ये अपने आप को कवि कहलवाना पसंद करते थे, ठीक है। इनके बारे में बहुत सारे प्रश्न पहले भी एग्जाम में आ चुके हैं, तो उसकी डिटेल आपको पूरी पढ़नी पड़ेगी। नेक्स्ट है भमांसू क्या है? तो भमांसू एक है पौड़ी जनपद में ही एक नदी है। फिर किस मंदिर को घसिया महादेव भी कहते हैं? ये कहा जाता है कटकेश्वर महादेव को बोलते हैं घसिया महादेव। कौन सा हो जाएगा? कटकेश्वर महादेव का मंदिर। तो ये थे पौड़ी जनपद से जुड़े हुए 40 प्रश्न।
ठीक है, तो अब हमारे लगभग छः ज़िले यहाँ पे हो चुके हैं। बाकी हम जल्दी इसको रोज़ करवाएंगे जिस तरीके से हो रहा है। और करंट अफेयर्स की भी एक वीडियो उम्मीद है कि कल तक आपको मिलेगी एक, जिसमें से आपके संडे के एग्ज़ाम में प्रश्न आ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी आपके पंद्रह से ज़्यादा प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे समसामयिक विषय पर। तो अपनी तैयारी को जो है करते रहिए, क्योंकि जब तक देखो आप मेहनत करते रहोगे तभी तक उम्मीद रहती है, और जब आप मेहनत छोड़ दोगे तो उतना ही समय आप क्या है पीछे आ जाओगे। तो तैयारी को कभी भी छोड़ना नहीं है। जिसका ये मोटिवेशन ज़्यादा समय तक बना रहता है तो उसी को जॉब मिलती है, ठीक है।